आज का हमारा टॉपिक है plant succession यानी पादप अनुक्रमण। पादप अनुक्रमण अनुक्रमण शब्द से मतलब क्या है? होने वाली वृद्धि, जो कि एक टाइम पीरियड ड्यूरेशन के दौरान धीरे धीरे होती है। अब यहाँ देखें कि प्लांट में ये वृद्धि या सक्सेशन या जो विस्तार जो होता है वो किस तरह से होता है। तो हम देखें कि किसी भी ब्लैंक स्पेसेस में खाली निर्जन क्षेत्र के अंदर होने वाली जो दीर्घकालीन लॉन्ग पीरियड यूनिडायरेक्शनल यानी एक ही दिशा के अंदर होने वाली जो वृद्धि होती है, ग्रोथ होती है, जिसको पादप समुदाय जो है परिवर्तन के क्रम को यहाँ पर पादप अनुक्रमण कहते हैं, plant succession कहते हैं। इस शब्द का यूज है जो सबसे पहले पारिस्थितिकी विज्ञ जो है वो हल्ट द्वारा हल्ट द्वारा अठारह में किया गया था। समुदाय में होने वाले जो क्रमबद्ध और सुव्यवस्थित चेंजेस के लिए, परिवर्तनों के लिए इसका उपयोग किया जाता है। पादप समुदाय की जो स्पीसीज होती हैं उसकी जो स्ट्रक्चर और उसके फंक्शंस के अंदर वो क्लाइमेट के अकॉर्डिंग धीरे धीरे चेंजेस आते हैं और ये जो चेंजेस आते हैं वो यूनिडायरेक्शनल यानी एक दिशीय परिवर्तन आते हैं प्लांट के संरचनात्मक और उसके कार्य के अंदर। फिर उसको हम पादप समुदाय या प्लांट कम्युनिटी या plant succession कहते हैं। नेक्स्ट जो है कि अगर हम देखें तो ये जो फिजिकल एनवायरनमेंट बाहर भौतिकी वातावरण के अंदर जो परिवर्तन होते हैं वो अनुक्रमण के कारण ही होते हैं। और स्थायी जो इकोसिस्टम या पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण है वो अंतिम अवस्था के अंदर होता है, जिसको हम क्लाइमेक्स या चरम समुदाय कहते हैं। तो जिसमें जितनी भी जो एक्टिविटीज़ हो जाती है वो सारी सहजीवी प्रक्रियाएं होती है और प्लांट की जो है वो बायोमास यानी उसके जीवभार में वृद्धि होती है। यहाँ पर हम देखें तो वीवर और क्लीमेंट के अनुसार यहाँ पर देखें तो अनुक्रमण के क्या-क्या कारण हैं। तो अनुक्रमण के कारण हम देखें तो सबसे पहला है अनाच्छादन या निर्जन क्षेत्र बनने के कारण। तो वहाँ पर पहला हम कारण देखें तो जलवायु के कारक यानी कि क्लाइमेटिक फैक्टर क्या होते हैं। तो क्लाइमेटिक फैक्टर वे फैक्टर्स होते हैं जिनके कारण कहीं आंधी, तूफान, वर्षा, बाढ़, भूस्खलन भूस्खलन इन गैसीय एक्सचेंज के अंदर चेंजेस, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में इंक्रीज़ होना, टेम्परेचर में इंक्रीज़ होना, ह्यूमिडिटी में इंक्रीज़ होना, इस कारण जो है क्लाइमेटिक फैक्टर के कारण जो है वो वहाँ की वेजिटेशन जो है वो पूरी धीरे धीरे ख़त्म होने लगती है, जिसको हम निर्जन क्षेत्र बन जाते हैं धीरे धीरे वो कालांतर में। दूसरा आता है भू आकृति कारण। यहाँ पर भू आकृति कारण जो है कि अगर कोई भी एरिया की जो पाई जाने वाली जैसे मैदान है, पहाड़ है, पर्वत है, नदियाँ हैं, झीलें हैं, तो ये जो होती है वो टोपो जियोग्राफिक फैक्टर्स होते हैं, भू आकृति कारक होते हैं, जिनके कारण भी जो है कोई क्षेत्र जो है वो निर्जन बनने के आ जाते हैं। भू आकृति के कारणों में दो पहले प्रकार के कारणों को शामिल किया गया जाता है। जैसे पहला आता है मृदा अपरदन, जिसके अंदर जो सॉइल एरिया होती है वो आंधी तूफान के कारण एक स्थान से बहकर या जल या बाढ़ के कारण भी एक स्थान से जो दूसरे स्थान पर जो मृदा है वो बहकर चली जाती है और उपजाऊ मृदा का नाश हो जाता है, जिसके कारण भी वेजिटेशंस ख़त्म हो जाती है पर्टिकुलर किसी एरिया की। तो हम यहाँ पर मृदा अपरदन उसको भू आकृतिक कारण को मानते हैं। दूसरा पता है मृदा का जमाव, जो सॉइल का जो डिपोजिशन होता है वो अलग अलग जगह पर हो जाता है, जहाँ पर भी इसका उपयोग नहीं हो पाता है और इस कारण जो है जैसे जमाव तो हम देख सकते हैं जो रेतीले टीले हैं उनके अंदर मृदा का जमाव हो जाता है, जिसके कारण भी निर्जन क्षेत्र बन जाते हैं। अब हम देखें तीसरा जैविक कारक है, तो इस जैविक कारक के अंदर कौन-कौन से निर्जन क्षेत्र बनने के कारण है। तो सबसे पहले हम देखें जो पॉपुलेशन एक्सप्लोरेशन यानी जनसंख्या जो वृद्धि होती है उसके कारण ही जो बड़े-बड़े वन होते हैं उन क्षेत्रों को, फॉरेस्ट होते हैं उनको नष्ट कर दिया जाता है, काट दिया जाता है और वहाँ पर जनसंख्या को वहाँ पर एक बड़ी कम्युनिटी को वहाँ पर फैसिलिटीज़ उसके लिए कर दी जाती है। इस तरह से ही अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन है, औद्योगिकरण है, जिसके अंदर बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ का इस्टेब्लिश करने के लिए जंगलों को साफ़ कर दिया जाता है। या डिफॉरेस्टेशन देखें तो हम वनों, वनोन्मूलन, यहाँ पर जो वनों को काट दिया जाता है अपने खुद के उपयोग के लिए, जैसे लकड़ी के निर्माण या फर्नीचर के निर्माण के लिए हाँ हम डिफॉरेस्टेशन करते हैं। ग्रेजिंग एक आता है, पशुचारण के द्वारा भी उपजाऊ जो भूमि होती है वो, वो उसका नाश हो जाता है। तो अब देखें तो हम जो अनुक्रमण होते हैं उस कितने प्रकार के अनुक्रमण पाए जाते हैं, तो हम यहाँ देखते हैं अगले अनुक्रमण कितने प्रकार के होते हैं। यहाँ हम देखें तो अनुक्रमण देखें तो सबसे पहले टाइप ऑफ सक्सेशन, तो सक्सेशन को हम यहाँ अनाच्छित क्षेत्र या बोर एरिया जो होते हैं उसके अंदर बहुत सारे दूरस्थ स्थानों से आने वाली जो प्लांट कम्युनिटी होती है उसे हम पुरोगामी समुदाय या पॉइनियर कम्युनिटी कहते हैं, ठीक है। और ये कम्युनिटी जो है वो धीरे धीरे पुरोगामी जो समुदाय होता है वो धीरे धीरे अंत में जाकर क्लाइमेक्स कम्युनिटी या चरम समुदाय के अंदर परिवर्तित हो जाता है। और ये अवस्था जो है, ये जो अनुक्रम जो होता है वो अत्यधिक स्लो या बहुत धीमी गति से होने वाला प्रक्रम है। तो यहाँ पर अनुक्रम की इन अवस्थाओं को या क्रम की अनुक्रमण में इन क्रम की अवस्थाओं को यहाँ पर हम क्रमक या शियर शब्द इसके लिए काम में लेते तो हम यहाँ पर दो प्रकार के सीयर्स को यहाँ पर स्टडी करेंगे। सबसे पहला एक पढ़ेंगे हम मरुक्रमक, यानी कि जल मरुद्भिद के अंदर जो वेजिटेशंस का डेवलपमेंट होता है वो है, और दूसरा है जल क्रमक यानी हाइड्रोसीरेस हाइड्रोसियर यानी जल क्रमक में किस तरह से क्लाइमेट वेजिटेशन जो होती है उसका डेवलपमेंट होता है। सबसे पहले तो है तो यहाँ पर हमने सक्सेशन को दो पार्ट के अंदर यहाँ पर डिवाइड किया है। सबसे पहला प्राइमरी सक्सेशन यानी कि प्राथमिक अनुक्रमक, जिसे प्राइसियर कहा जाता है, जैसे रेतीले टीले हैं, भूकंप के बाद बनने वाली झीलें हैं, ये जो है वो प्राथमिक अनुक्रम के उदाहरण हैं जिसमें किसी तरह का कोई भी पूर्व निर्माण नहीं होता है। दूसरा यहाँ पर देखें कि जो सेकेंडरी सक्सेशन है जिसे सब सीयर कहा जाता है, तो इसके अंदर उन एरियाज़ को शामिल किया जाता है जो कि पहले वेल डेवलप्ड थे, बहुत पूर्ण तरह से जहाँ पर क्लाइमेक्स कम्युनिटी पाई जाती थी, लेकिन धीरे धीरे वो क्लाइमेक्स कम्युनिटी किसी ना किसी कारण से डिसअपियर हो गई। तो वहाँ पर अब फिर से नई कम्युनिटी का डेवलपमेंट वहाँ पर होने जा रहा है। तो हम इस प्रकार की जब कम्युनिटी डेवलप होती है तो उसे हम सेकेंडरी सक्सेशन या सबमियर कहते हैं। तो इसका इसका जो इसके अंदर जो प्लांट का जो डेवलपमेंट होता है वो बहुत फास्ट होता है, क्योंकि यहाँ पर प्लांट की पहले से ही ह्यूमरस लेयर प्लांट्स की प्रेजेंस होती है, इस कारण इसमें डेवलपमेंट प्लांट का बहुत तेज़ी से होता है। अब हम यहाँ पर देखें तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ सक्सेशंस होते हैं। सक्सेशन जो है उसके स्टेप्स देखें, डिफरेंट स्टेप्स ऑफ सक्सेशन, अनुक्रमण के विभिन्न सोपान। तो सबसे पहले यहाँ देखें तो अनाच्छादन यानी न्यूडुलेशन। कभी भी किसी एरिया के अंदर कोई वेजिटेशन अगर पाई जाएगी तो उस एरिया को हम अनाच्छाद एरिया कहते हैं, जिसके अंदर फिर दूसरा कहते हैं आक्रमण। आक्रमण के अंदर आ, आ, किसी अदर दूसरे स्थान से वेजिटेशंस के जो सीड्स और प्रोपगेशंस होते हैं वो आकर आकर अगर वहाँ पर स्थापित हो जाते हैं तो उस अवस्था को हम यहाँ पर आक्रमण, आक्रामक, आक्रमण या इन्वेशन कहते हैं। तो इसी के अंदर पहला पॉइंट आता है, सेकंड पॉइंट के अंदर ही पहला पॉइंट आया है जैसे प्रव्रजन, माइग्रेशन कहते कहते हैं। जैसे अंदर हमने कहा था कि अगर किसी एक स्पीसीज जो किसी अदर क्लाइमेट के अंदर, अदर स्पेस के अंदर, एक स्थान के अंदर उसके लिए अनफेवरेबल कंडीशन हो गई तो वो अपने सीड का डिस्पोजल करके वह दूसरी स्थान पर चली जाती है, जिससे कि वह अपने लिए फेवरेबल क्लाइमेट ढूंढ सके और वहाँ पर इस्टेब्लिश हो सके। तो उसको ही हम यहाँ पर माइग्रेशन या प्रव्रजन कहते हैं।
दूसरा इसके अंदर आता है आस्थापन या एस्टेब्लिशमेंट। तो जब ये वेजिटेशंस आ जाते हैं, इसके सीड्स आ जाते हैं, तो वहाँ पर इन सीड को फेवरेबल एनवायरनमेंट मिलने के कारण ये सीड धीरे धीरे अपना अंकुरण शुरू करते हैं और वो वहाँ पर स्थापित होने का कोशिश करते हैं, जिसे आस्थापन कहा जाता है या एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। तीसरी जो अवस्था होती है उसे समुच्चन या एग्रीगेशन कहते हैं। एग्रीगेशन के अंदर जो वेजिटेशन आई है वो अपने एक ग्रुप, एक समूह का निर्माण कर लेती है, जिसे के अंदर जैसे पाँच छः प्लांट्स का ग्रुप या बहुत बड़ी कम्युनिटी के अंदर पूरे प्लांट्स का समूह पाए जाना, तो उसे हम समुच्चन या एग्रीगेशन कहते हैं। पॉइंट थर्ड के अंदर हम देते हैं प्रतिस्पर्धा या सहक्रिया। तो कंपटीशन या को एक्शन को एक्शन के अंदर दोनों चीज़ें क्रियाएँ होती है कि अगर एक जैसी ही वेजिटेशंस पाई जा रही है तो उस एक जैसी वेजिटेशंस के अंदर स्पेस को लेकर, मिनरल्स को लेकर और वाटर वगैरह लाइट के कारण वहाँ पर प्लांट्स के अंदर आपस में कंपटीशन होने लगता है, जिसके की कारण से प्रतिस्पर्धा के कारण और इस एक्टिविटी में वो वही प्लांट जो होते हैं जो कि वहाँ पर उस क्लाइमेट के अंदर अपने आप को सर्वाइव कर पाते हैं, वही लिविंग रहते हैं, बाकी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो यहाँ पर प्रतिस्पर्धा या सहक्रिया कहलाती है। फिर है प्रतिक्रिया या रिएक्शंस, जिसके अंदर जो एनवायरमेंटल चेंजेस होते हैं प्लांट्स के अंदर, पर्यावरणीय जो चेंजेस इन एनवायरमेंटल कंडीशन, पर्यावरण की परिस्थितियों के अंदर जो परिवर्तन आते हैं वो उसके प्रति पादप अपने अंदर कौन कौन से एडेप्टेशंस डेवलप कर लेता है, जिससे कि वो उन पर्यावरण के अंदर भी अनफेवरेबल एनवायरनमेंट में भी अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर उसको रिएक्शंस या प्रतिक्रिया कहा जाता है। और इसी रिएक्शन की वजह से जो चरम समुदाय या क्लाइमेक्स क्लाइमेक्स वेजिटेशंस का निर्माण हो जाता है, चरम समुदाय, क्योंकि उसके अंदर अनफेवरेबल कंडीशन से अपने आप को लड़ने की पावर डेवलप हो जाती है या उसके अंदर अडेप्टेशंस आ जाते हैं, जिसके कारण एक क्लाइमेक्स कम्युनिटी का निर्माण हो जाता है और वो अपने आप को वहाँ के क्लाइमेट को वो इफ़ेक्ट करने लगती है। तो इसलिए वो जो है वो एक तरीके से डोमिनेंट वेजिटेशंस हो जाती है। अब हम यहाँ देखें तो सक्सेशन है वो एक प्रकार का प्रतिगामी अनुक्रमण भी होता है, तो जिसे हम रिट्रोग्रेसिव सक्सेशन कहते हैं। तो इस प्रकार का जो अनुक्रमण होता है वो प्लांट्स के अंदर जो ट्री होते हैं सबसे बड़े, ट्री से ये श्रब्स बनने लगते हैं, श्रब से हर्ब्स पर प्रभाव जाता है और क्लाइमेट्स और सोइल ये दोनों ही इस पे पर इफ़ेक्ट डालती है और धीरे धीरे जो है वो इस प्रकार के जो विक्षेपण होता है तो इसे विक्षेपानुक्रमण या पैलिजियोसियर भी इसको कहते हैं और इसके अंदर जो वेजिटेशन है वो ख़त्म होने जाती है, जिस कारण इसको यहाँ पर प्रतिगामी अनुक्रमण या रिट्रोग्रेसिव सक्सेशन इसको कहा गया है।
अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पर इसी से रिलेटेड शुरू होता है, क्योंकि हमने पढ़ा plant succession जो है वो दो टाइप का है, एक तो जीरोसीरस और दूसरा हाइड्रोसिरोस। तो यहाँ पर हम सबसे पहले पढ़ते हैं हाइड्रोसिरोस जल क्रमक। तो जल क्रमक को हम यहाँ पर डिफरेंट स्टेजेस के अंदर देखते हैं डायग्राम के अंदर। देखिए डायग्राम के अंदर आप देखिए कि यहाँ पर जो जल क्रमक है उसकी डिफरेंट स्टेजेस आपको डायग्राम के अंदर दिखाई गई। एक प्रकार का तालाब पारिस्थितिकी तंत्र है जिसके अंदर देखिए सब पहले जो स्थिति दिखाई जाएगी वो सबमर्ज्ड स्टेज है। उसके बाद जो है जिसको हम निमग्न अवस्था कहते हैं, दूसरी जो अवस्था है उसे फ्लोटिंग स्टेज कहते हैं, यानी कि प्लावी अवस्था है, ऐसे प्लादप जो कि जल की सतह पर तैरते रहते हैं। उसके बाद जो अवस्था दिखाई जाती है रीड स्वाम स्टेज, जिसको हम एम्फीबियंस कहते हैं, जो कि जल स्थल और दलदली दोनों क्षेत्रों के अंदर पाई जाती है। थर्ड जो चौथी जो स्टेज है उसे मार्श मेड्यू स्टेज कहा जाता है। ये मार्श मेड्यू जो स्टेज होती है वो घास स्थलीय कहलाती है, जिसके अंदर धीरे धीरे जो है हर्ब्स और श्रब्स डेवलप होने लगते हैं। फिर क्लाइमैक्स वुडलैंड आ जाते हैं और वुडलैंड्स के अंदर जो है वो हर्ब श्रब्स का डेवलपमेंट होता है। और उसके बाद हम देखते हैं जो लास्ट में क्लाइमैक्स फॉरेस्ट का डेवलपमेंट हो जाता है। तो ये जो एक तरीके से दिखाया गया है डायग्राम के अंदर, ये एक प्रकार का हाइड्रोसिरोसियर है, जल क्रमक को दर्शाता हुआ डायग्राम है, जिसके अंदर हम जल क्रमक की विभिन्न अवस्थाओं को यहाँ पर देख सकते हैं। तो जैसा तो हमने डायग्राम के अंदर देखा, तो सबसे पहले जब हम किसी स्टेज को पढ़ेंगे जल क्रमक की, तो यहाँ देखिए सबसे पहले जो यहाँ दिया गया है आ, किस तालाब की गहराई जो होती है, तो यहाँ पर उल्टे फॉर्म में हम याद करें इसको देखेंगे तो अगर बॉटम से ये है, ये जो कंडीशन है सबमर्ज्ड अवस्था है, निमग्न अवस्था है, ये प्लांट की बॉटम किसी भी तालाब के बॉटम के अंदर पाई जाने वाली स्थिति है, जिसमें तालाब की गहराई जो है लगभग 10 से 20 फीट की होती है। उस गहराई के अंदर कौन-कौन से कंडीशंस पाई जाती है, तो यहाँ पर फाइटोप्लैंक्टन्स पाए जाते हैं, यहाँ पर एल्गी, डाइटम्स और डायस्मिड्स प्रेजेंस होते हैं। और यहाँ पर साइनोफाइसी यानी ये ब्लू ग्रीन एल्गी जो होती है वो क्लोरोफाइसी यहाँ पर प्रेजेंस होती हैं। और ये जो है वो आगे जाकर पुरोगामी यानी पॉइनियर कम्युनिटी का निर्माण सबसे पहले इन्हीं के द्वारा पोंड में होता है। और ये जो है पायनियर कम्युनिटी है, ये इनके अंदर ये जो है यहाँ पर सीड के द्वारा बाई एयर सीड और माइक्रो प्रोपगेशन जो है वो सूक्ष्म प्रवर्धन हवा के द्वारा तालाब में गिर जाते हैं और फिर पुरोगामी समुदाय का निर्माण इसमें करते हैं। तो जैसे जैसे गहराई बढ़ती जाती है तो गहराई बढ़ने के साथ साथ तालाब के अंदर नीचे अंधेरा बनता है और वहाँ पर जो है लेस न्यूट्रिशन, न्यूट्रिएंट जो है वो कम मात्रा में उपस्थित होते हैं। तो दोनों ही कंडीशंस वहाँ पर होती है, कंडीशन वहाँ पर प्रेजेंस होती है तालाब में गहराई में। तो यहाँ पर जो एल्गी पाई जाती है वो एल्गी है जैसे एनाबिना है, माइक्रोसिस्टस है, इस तरह की जो एल्गी है वो यहाँ पर प्रेजेंट्स होती है। इसके अलावा यहाँ पर वॉल्वोकेल्स के जो मेंबर्स होते हैं वो प्रेजेंट्स होते हैं। यहाँ पर जो ब्लू ग्रीन एल्गी है जो होती है वो नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम यहाँ पर करती है। ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर जैसे स्पाइरोगायरा है, हाइड्रोडिक्टियन है, क्लेडोफोरा है और इसके अलावा यहाँ पर फिलामेंटस जो एल्गी होती है जो कि थैलस फॉर्म के अंदर होती है वो भी प्रेजेंट्स होती हैं और वो भी विकसित होती है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखते हो सबमर्ज्ड यानी निमग्न अवस्था के अंदर जो एंजियोस्पर्म पाए जाते हैं तो कौन कौन से एंजियोस्पर्म यहाँ पर सबमर्ज्ड अवस्था के अंदर पाए जा सकते हैं। तो यहाँ पर देखें हम तो पोटेमोजिटोन पोटेमोजिटोन और क्रेटोफिलम, इसके अलावा यूट्रिकुलेरिया, हाइड्रिला, नाजाज और मायरोफिलम जो है वो एक तरीके से एंजियोस्पर्म यहाँ पर पाए जाते हैं। इसके अलावा फ्री फ्लोटिंग स्टेज के अंदर जो एंजियोस्पर्म पाए जाते हैं जैसे आर्टिकुलेरिया, सिरेटोफिलम और अदर प्लांट्स की जो रूट्स होती है वो मड के अंदर यहाँ पर इस्टेब्लिश रहती है। इस कारण हम देखें तो यहाँ पर सबमर्ज्ड अवस्था के अंदर पाई जाने वाली वेजिटेशंस जिसमें हमने देखा एल्गी और एंजियोस्पर्म किस तरह से पाए जाते हैं। सेकंड स्टेज के अंदर देखें तो सेकंड स्टेज जो होती है वो द्वितीय अवस्था को हम फ्लोटिंग अवस्था कहते हैं और ये जो तालाब की गहराई है लगभग इस समय आठ से दस फीट गहरी होती है और इस अवस्था के अंदर प्लांट की दो अवस्थाएँ यहाँ पर देखने को मिलती है। इन दो अवस्थाओं में पहली अवस्था जो होती है जिसके अंदर जो प्लांट्स होते हैं जल की सतह पर केवल स्वतंत्र रूप से तैरते हैं, जैसे ऐसे प्लांट जिसको जो जैसे लैमना है, वुल्फिया है, आइकॉर्निया है, साल्विनिया है और पिस्टिया है। ये प्लांट्स जो हैं वो केवल जल की सतह पर तैरते हुए ही पाए जाएंगे। अब इसी के अंदर जो है फ्लोटिंग स्टेज के अंदर ही दूसरे जो प्लांट होते हैं वो फिक्स्ड फ्लोटिंग होते हैं, यानी उसके अंदर जो है रूट्स पाई जाती हैं। तो यहाँ पर देखें तो इस तरह की जो स्थिर प्लावी है उसके अंदर जैसे निम्फिया है, नीलम्बो है, सेजिटेरिया है, ये जो प्लांट्स हैं वो तेज़ी से ग्रोथ करने वाले प्लांट्स होते हैं। और जैसे आइकॉर्निया है और एजोला, और साल्विनिया, ये जलाशय की जो पौंड की जो सरफेस होती है उसको कवर कर देते हैं, पूरी तरह से ढक देते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि इवोपरेशन ऑफ वाटर, जो वाष्पोत्सर्जन की जो दर है उसकी रेट में इंक्रीज़ होती है और ये अनफेवरेबल कंडीशन यहाँ पर डेवलपमेंट हो जाती है, जिसके कारण प्लांट की कम्युनिटी होती है, ये फ्लोटिंग कम्युनिटी है, ये अपने आप को यहाँ पर सर्वाइव करने के लिए अनफेवरेबल होती है ये क्लाइमेट, और ये यहाँ से धीरे धीरे डिसअपियर होने लगती हैं। थर्ड हम देखें कि जो थर्ड की अवस्था जो हमने हाइड्रोसियर के अंदर जो देखी है वो है रीड स्वाम्प स्टेज, यानी जड़ अनूप अवस्था। और ये जो प्लांट के अंदर है लगभग एक से चार फीट की गहराई के अंदर जब पा, पानी पाया जाता है तो उसकी जिसके अंदर मड यानी कि कीचड़ ज़्यादा उपस्थित होता है, और इस अवस्था को हम एम्फीबियन स्टेज भी कहते हैं। और यहाँ जो प्लांट डेवलप होते हैं वो लगभग हेलोफाइलस टाइप की प्लांट यहाँ पर डेवलप होते हैं। एग्जाम्पल हम देखते हैं तो जैसे टाइफा है और फ्रेगमेंटिस है, साइप्रस है, सेरेक्स है, रूमेक्स है, इस तरह के जो प्लांट्स होते हैं वो यहाँ पर डेवलप होते हैं। और ये क्या करते हैं, सॉइल की इरोजन्स यानी अपरदन को रोकने में सहायक होते हैं। लेकिन इन प्लांट्स की जो लीफ होती है वो जल की सतह को कवर कर लेती है यहाँ पर, इसके कारण जो है रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन जो है वो बढ़ जाती है और बढ़ने के कारण धीरे धीरे ये भी एम्फीबियंस जो है वो अगली स्टेज के अंदर चले जाते हैं। तो यहाँ पर देखें तो अगली स्टेज जो है वो प्लांट के अंदर हाइड्रोसिरोस के अंदर जो अवस्था थी फोर्थ स्टेज, जिसको हमने यहाँ पर घास स्थली या मार्च मीडियो स्टेज हमने उसको कहा। तो इसके अंदर पाए जाने वाले जो प्लांट्स होते हैं जैसे पॉलीगोनम है, एडोनोस्टीमा है, आइपोमिया है, डेंटेला है, लैंड्री लैंडरनिया है और गैलियम है, ये प्रेजेंट्स होते हैं इस, इस अवस्था के अंदर। पांचवी अवस्था है जिसे हम वुडलैंड अवस्था या वनस्थली अवस्था कहते हैं, जिसके अंदर जो है वो हर्बेशियस जो प्लांट्स होते हैं जैसे जेंथियम, ये डेवलप होते हैं। इसके अलावा श्रब जो से सैलिक्स और कॉर्नस हैं ये डेवलप होते हैं। ट्री जैसे पॉपुलस ये डेवलप होते हैं। यहाँ पर जो है वुडलैंड स्टेज के अंदर जो है ह्यूमस सॉइल इंक्रीज होती है, ह्यूमस लेयर, और डिकम्पोजर्स यहाँ पर प्रेजेंट्स होते हैं। अगली जो अवस्था होती है उसे उसे चरम अवस्था या क्लाइमेक्स फॉरेस्ट स्टेज कहा जाता है, जिसके अंदर जो है मिनरल्स पाए जाते हैं, ह्यूमरस पाई जाती है और जो सॉइल होती है उसकी फर्टिलिटी पावर यानी कि उसकी फसलों के अंदर उसको उपजाऊपन उसके अंदर बढ़ जाता है। तो यहाँ पर जो प्लांट्स पाए जाते हैं वो देखो हम एनोगेस्टस, ब्यूटिया, डायोप्सिरोस प्रेजेंट्स होते हैं। अब हम यहाँ पर एक डायग्राम देख लेते हैं जिसके अंदर की जो हाइड्रोस क्लाइमेट जो बनाई, बताई गई है, वो उसको शो करता है। तो यहाँ पर हम देखें तो जो डायग्राम में देखिए, सबसे पहले यहाँ पर जो इंटीरियर अंदर बताया गया ये किसी तालाब की गहराई बताई गई है, जिसके अंदर जो है फाइटोप्लैंक्टन्स और सब मर्ज्ड प्लांट्स जो है वो पाए जाते हैं। लगभग प्लांट की जो गहराई होती है उस समय आठ से बीस फीट गहरा होता है। उसके बाद की जो स्टेज होती है उसके अंदर तालाब की गहराई चार से आठ फीट तक गहराई हो जाती है। उसके बाद लगभग चार फीट गहराई हो जाती है। इस तरह धीरे धीरे प्लांट की गहराई, तालाब की गहराई कम होती चली जाती है और यहाँ पर वेजिटेशन भी उसी के अकॉर्डिंग डेवलप होते हैं। तो यहाँ पर हम देखें तो इस अवस्था के अंदर फाइटोप्लैंक्टन के बाद यहाँ पर फ्लोटिंग स्टेज के प्लांट्स आ जाते हैं दूसरी अवस्था के अंदर, तीसरी अवस्था के अंदर एम्फीबियंस प्लांट्स आ जाते हैं, चौथी अवस्था के अंदर वुडलैंड्स या आ जाते हैं और पांचवी अवस्था के अंदर ड्राई सॉइल्स आ जाती हैं। तो यहाँ पर ड्राई सॉइल के अंदर जो है वो ट्रीज का डेवलपमेंट हो जाता है और यहाँ पर वुडी वेजिटेशंस डेवलप हो जाती है। तो इस तरह से ये एक सर्कल के फॉर्म के अंदर हाइड्रोसिरोज जो है उसको यहाँ पर बताया गया है। तो अगर हम यहाँ पर देखें हाइड्रोसिरोज के बाद अब हम देखेंगे ज़ीरो सिरोस। ज़ीरो सिरोस को दो भागों के अंदर बांटा गया है। ज़ीरो सिरोस को दो भागों में बांटा गया है, एक लिथोसिरोज यानी शैलानुक्रमक और दूसरा जो है वो बालुक्रमक यानी कि सेमोसियर। तो हम ज़ीरो सिरोस में पहले लिथोसियस को पढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखें तो लिथोसियस की कौन कौन सी स्टेजेस हैं और उन स्टेजेस के बारे में हम यहाँ पर पढ़ते हैं। सबसे पहली स्टेज है जिसके अंदर हम पढ़ेंगे तो यहाँ पर जो स्टेज है उसके अंदर algae plus crustose lichen stage है। इस स्टेज के अंदर प्लांट की जो ये स्टेज जो है वो जैसे चट्टानें हैं, उन चट्टानों पर डेवलपमेंट प्लांट का किस तरह से होता है उसके बारे में यहाँ पर इसमें बताया गया है। तो सबसे पहले हम देखें जैसे चट्टानी एरिया के अंदर किस तरह की क्लाइमेट कंडीशंस पाई जाती है। तो यहाँ पर टेम्परेचर बहुत हाई होता है। दूसरा यहाँ पर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी जो होती है वो चट्टानों की ज़ीरो होती है। तो ये अनफेवरेबल कंडीशंस होती है। तो यहाँ पर आ, सबसे पहले एल्गी और क्रस्टोस लाइकेंस होते हैं, वो ही इस अनफेवरेबल कंडीशंस के अंदर सर्वाइव कर सकते हैं और इन्हीं के कारण इसको ये यहाँ पर प्लांट के लिए फर्स्ट पायनियर या पुरोगामी कहलाते हैं। पुरोगामी कम्युनिटी जो होती हैं, समुदाय जो है उसका निर्माण यहाँ पर होता है। तो यहाँ पर हम देखें तो ये एल्गी और क्रस्टोज लाइकन्स की कौन-कौन सी वेराइटीज़ होती हैं। तो यहाँ पर एल्गी के अंदर जो है वो ब्लू ग्रीन एल्गी जी के साइनोफाइसिस के जो मेंबर्स होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगर लाइकेंस में देखें तो राइजोकार्पोन्स या राइनोडीना और लेकेनोरिया, ये क्रस्टोज लाइकेंस होते हैं, ये प्रेजेंट्स होते हैं यहाँ पर। और इनका जो कारण होता है ये एटमॉस्फेयर की जो एयर हो, वाटर होता है, वाटर वेपर, वायुमंडलीय वाष्प को ये एब्जॉर्ब करने का, अवशोषण करने का काम इनके द्वारा किया जाता है। और ये वायुमंडल में पाई जाने वाली जो आर्द्रता होती है, ह्यूमिडिटी, उसको भी ये एब्जॉर्ब कर देते हैं। तो यहाँ पर हम देखें तो ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर जैसे साइटोनीमा और ग्लाइकोकैप्सा और क्लेडोथ्रिक्स, ये जो होती है जिसमें साइटोनीमा और ग्लाइकोकैप्सा जो है ये किसी भी चट्टान से अटैच्ड हो जाती है और अटैच्ड होने के बाद एक श्लेष्मी पदार्थ का सिक्रीशन करती है, जिससे कि श्लेष्मी पदार्थ से जो है वो कुछ ह्यूमिक एसिड का सिक्रीशन होता है और उसके अंदर कुछ ऑर्गेनिक मैटर्स जो होते हैं वो रिलीज़ होते हैं। और ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी होती हैं ये नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम भी करती हैं। तो ये एक तरीके से जो जो लाइकेंस होते हैं, जैसे उनके जो सोरिडिया होते हैं, उनके जो सीड्स होते हैं, वो सीड्स जो हैं वो क्रस्टोज लाइकेंस का निर्माण कर देते हैं। और क्रस्टोज लाइकेंस के अंदर देखें जो हम यहाँ पर कॉलीमा जो लाइकेंस होते हैं वो पर्पटी लाइकेंस इसके अंदर पाया जाता है। और ये जो लाइकेन है वो एल्गी के साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन के अंदर रहता है, यानी कि सहजीवी सहसंबंध का निर्माण करता है। और ये एल्गी और लाइकेन मिलकर यहाँ पर एटमॉस्फेयर की जो वाटर होती है और कार्बन डाइऑक्साइड, ये दोनों है, ये कार्बनिक एसिड्स का निर्माण करती है। इस कार्बनिक एसिड्स के कारण जो है वो चट्टानें हैं उनका क्षरण हो जाता है, यानी कि कॉरिशन होता है। और इस क्षरण के कारण जो है वो चट्टानें खुरदरी हो जाती है और खुरदरी होने पर एक चट्टानों के ऊपर पतली लेयर का निर्माण हो जाता है। इस लेयर के कारण चट्टानों पर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी इंक्रीज हो जाती है चट्टानों पर उस लेयर के कारण। और ये जो क्लाइमेट है ये अब क्रस्टोज लाइकेंस के लिए अनफेवरेबल हो जाता है। और जहाँ पर अब यहाँ पर ये जो प्राइमरी पाइनियर कम्युनिटी होती है, पुरोगामी समुदाय जो होता है, वो यहाँ पर से अब रिप्लेस होने लगता है। तो अब जो सेकंड स्टेज के अंदर जो क्लाइमेट कम्युनिटी डेवलप होती है उसको हम यहाँ पर सेकंड स्टेज में फोलियोज लाइकेंस है वो कम्युनिटी वो इसके लिए डेवलप होने लगती है। तो यहाँ देखें तो हम फोलियोज लाइकेन के अंदर इस, इन लाइकेंस के द्वारा जो है वो एक थिन लेयर जो होते हैं वो चट्टानों पर बना दी जाती है। जैसे जो है वो एग्जाम्पल के तौर पर हम देखें तो इस लाइकेंस के अंदर डर्मेटोकार्पोन है, पार्मेलिया है, अम्बिली कैरिया है। ये जो लाइकेंस होते हैं इनकी जो पर्निल थैलस जो होती है यानी कि लीफी थैलस जो होता है और उस प्लस वो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी इसके अंदर प्रेजेंस होती है, जिसके कारण ये सॉइल के अंदर एक मोटी सी लेयर का निर्माण कर देते हैं जिसके अंदर ऑर्गेनिक पदार्थ पाए जाते हैं और उसके अंदर जल धारण क्षमता उसके अंदर बढ़ जाती है। तो ये जो लाइकेंस होते हैं ये सेकंड स्टेज के कारण डेवलप हो जाते हैं और डेवलप होने के बाद जब यहाँ का क्लाइमेट चेंज हो जाता है तो यहाँ पर ये लाइकेंस यहाँ से अपना स्थान छोड़ देते हैं और तीसरी तरह की जो वेजिटेशन है वो यहाँ पर डेवलप होने लगती है। तो थर्ड स्टेज जो है वो मॉसेज की आ जाती है और मॉसेज के अंदर देखें तो हम कौन से लाइब्रेरी जैसे ऑर्गेनिक मैटर यहाँ पर बढ़ जाता है, कार्बनिक पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है, जल बढ़ जाता है, मिनरल्स जो होते हैं, खनिज लवण जो है उनकी मात्रा भी सॉइल में बढ़ जाती है और जो सॉइल के लिए जो लेयर होती है वो थिक होती है, मोटी हो जाती है। और इस अवस्था जो है वो मॉसेस के लिए फेवरेबल होती है। यहाँ पर ये जो जो मॉसेस होते हैं उसके अंदर राइजो राइजो राइजोइड्स प्रेजेंट्स होते हैं और ये जो है राइजोइड्स जो हैं वो वाटर और मिनरल्स का एब्जॉर्बेशन करने का काम यहाँ पर करते हैं इन राइजोइड्स के द्वारा। तो यहाँ पर देखें मॉसेस में पॉलीट्राइकम, फ्यूनेरिया, ग्रेमिया और टॉर्टुला जैसे मॉसेस जो है वो यहाँ पर डेवलप होते हैं। फिर चौथी अवस्था के अंदर यहाँ पर हर्बेशियस स्टेज के अंदर प्लांट्स एंटर कर लेते हैं और हर्बेशियस स्टेज के अंदर जो है एक वर्षीय और बहुवर्षीय प्लांट्स यहाँ पर डेवलपमेंट होते हैं। एनुलर और बाइनियल प्लांट जो होते हैं उनका विकास होता है। जैसे मॉर्सेस का स्थान जो होती है वो हर्ब्स ले लेते हैं, जैसे कि एरिस्टिडा और स्पोरोबोलस और फेस्टुका, ये ग्रासेस यहाँ पर डेवलप होने लगती है हर्ब्स जो होती हैं। और हर्ब्स में भी जैसे टेरिडेक्स, लिंडेन, बर्जिया, जस्टिसिया इनका निर्माण यहाँ पर होने लगता है। हर्ब्स के साथ साथ यहाँ पर टेरिडोफाइट्स भी डेवलपमेंट होते हैं, जैसे एडिएंटम है, लाइकोपोडियम है, स्लेजिनेला है, एक्टोकार एक्टिनोटेरिस है। इसके अलावा यहाँ पर जो है इस इस फोर्थ एरियाज के अंदर जो लिथोसिरोस चट्टानी एरिया के अंदर ह्यूमस मात्रा में वृद्धि होती है और बैक्टीरिया फंजाइस की मात्रा में वृद्धि होती है। और ये जो लार्ज ग्लासेस भी ग्रासेस जो होती हैं वो लंबी लंबी मोटी घासें भी है यहाँ पर डेवलपमेंट होती है, जैसे हेट्रोपोगोन, थीमेडा, लेप्टोडेनिया और एथाडोरा। इस तरह यहाँ पर ये जो बड़ी ग्रासेस है उनका भी डेवलपमेंट यहाँ पर होता है। अब हम पांचवी अवस्था के अंदर देखें, जो लिथोसिरोस की पांचवी अवस्था के अंदर जीरोफाइट्स का निर्माण होने लगता है और जीरोफाइट्स के अंदर जैसे श्रब्स हैं तो पांचवी अवस्था को श्रब स्टेज कहा जाता है और श्रब स्टेज के अंदर जैसे जीजीफस है, कैपरिस है, इन जीरोफाइट्स का यहाँ पर निर्माण होता है। जैसे रस है, यूफोरबिया है, फाइटोकार्पस है और हर्ब्स प्लांट्स के अंदर जैसे इसके अंदर लाइट जो अवेलेबल है वो नहीं हो पाती है, क्योंकि जो हर्ब्स प्लांट होते हैं जगह श्रब प्लांट के नीचे डेवलप होते हैं तो उनके लिए लाइट चाहिए और डेवलपमेंट के लिए मिनरल्स चाहिए, स्पेस चाहिए, तो वो उनको अवेलेबल नहीं हो पाता, जिसके कारण जो है हर्ब्स वेजिटेशंस यहाँ से डिसअपेयर हो जाती है और हर्ब्स के स्थान पर अब यहाँ पर श्रब आ जाते हैं। और यहाँ से श्रब के लिए जब अनफेवरेबल कंडीशन आ जाती है तो अब यहाँ पर क्लाइमेक्स कम्युनिटी का डेवलपमेंट यहाँ पर हो जाता है। तो यहाँ पर देखें क्लाइमेक्स स्टेज के अंदर जो जीरोफाइट डेवलपमेंट होते हैं, जैसे साल्विडोरा है, एकेशिया है और टैमरिक्स है, प्रोसोपिस है, यहाँ पर इसका डेवलपमेंट होती है। ये इनकी जो ग्रोथ होती है वो इंक्रीज होती है और इनका डेवलपमेंट भी यहाँ पर फास्ट होता है। इसके अंदर हम देखेंगे यहाँ पे इस तरह की जो क्लाइमेक्स कम्युनिटी के अंदर लगभग मीजोफाइट्स जैसी कम्युनिटी डेवलप होती है, समोद्भिद और जैसे नीम है, मेलिया एजाडिराक्टा, इसका यहाँ पर क्लाइमेक्स फॉरेस्टेशन के फॉरेस्ट के रूप में ये डेवलप करते हैं। अब हम ये जीरो फाइट्स का ही हम दूसरा पोर्शन देखते हैं तो वो बालुकोद बालुकीय क्रम देखते हैं। तो बालुकीय क्रम क्या है? तो यहाँ पर देखें कि जब कोई बालू जल प्रवाह द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुँच जाती है तो इसे जलोढ़ या एलुवियल कहते हैं। और यदि बालू हवा के द्वारा एक स्थान पर दूसरे तो स्थान पर चली जाती है तो इसे वातोड़ बालू या इयोलियन सेविड कहते हैं, सैंड कहते हैं। और इस प्रकार की जो बालू होती है वो शिफ्टिंग सैंड ड्यून्स होती है, गतिशील बालू टीले होते हैं जो कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर होती है। इस तरह की अवस्था जो हमें वो जीरोफाइटिक कंडीशंस के अंदर ही देखने को मिलती है। तो यहाँ पर जब बालू है वो रेत का किसी रेत जब बालू जो होती है वो किसी से टकरा कर, किसी भी सोर्स से टकरा कर स्टोर जब हो जाती है तो उसको हम यहाँ पर भ्रूणीय बालू टीले या एम्ब्रोनिक सैंड ड्यून्स उसको कहते हैं। और यहीं पर जो है वो सबसे पहले पॉइनियर कम्युनिटी का डेवलपमेंट होने लगता है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखें तो ग्रास और हर्ब्स जो होती हैं वो फिक्स टेले टीलों पर यानी स्थायी टीलों पर इनका निर्माण होने लगता है और इसे ही यहाँ पर सैमोसियर या बालू क्रमक यहाँ से स्टार्ट हो जाता है, बालू क्रमक की अवस्था शुरू हो जाती है और स्थायी टीलों पर ही एनुअल और बाइनियल ग्रासेस का निर्माण होता है, डेवलपमेंट होता है। तो एनुअल और बाइनियल ग्रासेस में देखें तो सबसे पहले यहाँ पर जो ग्रासेस।